shivpuri से लगभग सत्तर किलोमीटर दूर धाय महादेव का मंदिर है। लगभग सात सौ वर्ष पुराने इस मंदिर में पिछले पाँच सौ सालों से अखंड ज्योति जल रही है। अखंड ज्योति के लिए आने वाले घी की कीमत सुनकर आप चौंक जाएंगे। दरअसल यहाँ सिर्फ एक रुपये प्रति किलो में घी आता है। प्राचीन धाय महादेव मंदिर का नाम यहाँ पर स्थित धाय के विशाल वृक्ष के कारण पड़ा था। बताया जाता है कि इसी वृक्ष के नीचे ये शिवलिंग मिला था। बाद में यहाँ एक विशाल शिव मंदिर बनवा दिया गया। धाय महादेव मंदिर में अभिषेक के लिए आज भी घोड़ गांव के प्रत्येक घर से चावल और दूध लिया जाता है। धाय महादेव मंदिर के शिवलिंग पर दूध और घी चढ़ाया जाता है। वर्ष दो हज़ार अठारह में यहाँ पर चमत्कार देखने को मिला। स्थानीय लोगों के मुताबिक मंदिर पर भंडारा चल रहा था। ऐसे में घी कम पड़ गया तो किसी साधु के कहने पर पास के ही परकानी नदी में से पानी निकालकर कहाड़ी में डाला गया और देखते ही देखते वह घी में परिवर्तित हो गया। इसके अलावा धाय महादेव मंदिर में अखंड ज्योति के लिए आज भी एक रुपये किलो में घी दिया जाता है। ये घी खोड़ के गहोई समाज द्वारा मंदिर पर पहुंचाया जाता है। धाय महादेव मंदिर में ही नौ देवियों की प्रतिमाएं भी है। कुछ साल पहले खोड़ के जागीरदार रहे चौहान परिवार ने यहाँ नौ देवियों की स्थापना करवाई थी। नौ देवियां भी लोगों की आस्था का केंद्र है और नवदुर्गा में यहाँ पर विशेष पूजा अर्चना की जाती है। मंदिर परिसर में एक कुआं भी स्थित है जिसमें हमेशा जल भरा रहता है।
धार्मिक स्थल धार महादेव है, ये आपके वंशजों का बताया जाता है, इसका क्या इतिहास है और इसमें जो अखंड ज्योति प्रज्वलित है उसकी क्या आस्था है?
ये हमारे पूर्वजों का ही बनाया हुआ है। इसको करीब सात आठ सौ साल हो गए और जब से अखंड ज्योति जल रही है। और वहाँ जागी टाइम से उन्हें ज़मीन भी लगी थी पाँच सौ बीघा मंदिर को, जिससे मंदिर का सब खर्च चलता है, आज तक चल रहा है।
इसमें जो घी जाता है वो कहाँ से जाता है?
घी जाता है वो सब क्षेत्र से पूरे से सब देते हैं। गांव खोड़ गांव से भी देते हैं, आसपास के गांव से भी देते हैं। और रुपया किलो घी मिलता था पहले,
आज भी एक रुपये किलो घी मिलता।
वो भी आज भी एक रुपया किलो है वहाँ का भाव। सब देते हैं। और अब तो फ्री में ही देते हैं, कोई रुपया भी नहीं लेता।
हमारे धार महादेव मंदिर जो है इसमें लोगों की क्या आस्था है और यहाँ पे जो अखंड ज्योति जलती है उसकी क्या है?
जी। अखंड ज्योति जो हमारे खोड़ के गवई हैं उनके द्वारा इसमें घी आता है और पूर्व से ये अखंड ज्योति चली आ रही है। अखंड है घी इसमें डलता रहता है और लोग बागों की जो भी कामना करते हैं वो पूर्ण होती है और वो भी घी लेके आते हैं, दान भी करते हैं, अन्न दान भी करते हैं। और धाय महादेव, धाय के वृक्ष से इनकी उत्पत्ति हुई है, इसलिए इनका नाम धार महादेव पड़ा। यहाँ पर नौ दुर्गा भी विराजमान हैं शिवरात्रि और संक्रांति के दिन यहाँ पर मेला लगता है और रुद्राभिषेक का विशेष महत्व है। सोमवार के दिन किसी भी दिन रुद्र अभिषेक करें, जो भी कामना करें वो पूर्ण होती है। और राम जानकी मंदिर भी यहाँ पर है, वो भी कई जब से धार महादेव मंदिर विराजमान है, भोलेनाथ जब से राम दरबार भी यहाँ पर है और माता के मंदिर भी पुराने मंदिर हैं। इसके बाद में यहाँ पर पार्वती जी का भी मंदिर है और इसके मंदिर के अंदर जल का एक कुआँ भी है, उसमें सदा जल भरा रहता है। अखंड जल है यहाँ, अखंड धूना है, जिसमें से कभी अग्नि बुझती नहीं है। और यहाँ पर लोग बागों के पूजा पाठ भी होते रहते हैं, जाप वगैरह है, कथा वगैरह, भागवत कथा आदि यहाँ पर होते रहते हैं। और हर सोमवार को यहाँ पर बहुत बड़ा मेला भी लगने लगा है और दूर दूर से श्रद्धालु आते हैं और यहाँ आते हैं और उनकी कामनाएँ पूर्ण होती हैं।